हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे बाजू का डिजाइन। बहुत ही सिंपल और फैंसी डिजाइन है। तो आपको करना क्या है, अपने बाजू को ना अपने साइज के हिसाब से कट कर लेना है, जो भी आपका साइज हो, जितना लेंथ में आपको बाजू चाहिए। इस डिजाइन को आप छोटा बड़ा दोनों बाजू के ऊपर बना सकते हैं। छोटे पर आप एक कट डालें। यहाँ पे 10 इंच में बाजू का लंबाई लिए हैं, 9 इंच इसका आर्म होल का घेरा है और 1.5 इंच सिलाई मार्जिन। नीचे से मोहरी 6 इंच है बाजू का और 1.5 इंच सिलाई मार्जिन। तो इसी तरह से आपको अपने आर्म होल के घेरे के हिसाब से बाजू को कट करना है। यहाँ पे बॉर्डर जो है ना, इसका मेन कपड़े का रेडी किया हुआ है। अगर आप में बॉर्डर रेडी नहीं है तो बाजू की सीधे साइड रख के कपड़े को पलट लो अस्तर को, लेकिन मेरे में ना यहाँ पे बॉर्डर पहले से ही तैयार है। तो नीचे से जो अस्तर का कपड़ा होता है उसका मोहरी फोल्ड कर लेंगे, हाफ इंच बस एक लेयर में फोल्ड करेंगे। और यहाँ पे बाजू को उल्टे साइड करके रख के जो इसका फोल्डेड भाग है वो अंदर के साइड चिपका के रखेंगे और कॉर्नर पर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पे देखिए चारों तरफ घुमा के सिलाई लगाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अस्तर के पूरे किनारे पर ना आपको अच्छे से हाथ से फिनिशिंग देते हुए सिलाई लगा लेना है। अब यहाँ से अस्तर के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसको छांट लेना है, क्योंकि मेन cutting जो होता है अस्तर के ऊपर ही हम करते हैं। यहाँ पे चारों तरफ से कपड़े को छांटने के बाद से बाजू हमारा रेडी हो चुका है। और अब यहाँ से पेपर पेस्टिंग 9 इंच लंबाई और 3.5 इंच चौड़ाई में ले लेंगे। यहाँ से बॉर्डर को माइनस करके हम मार्क कर रहे हैं, ऊपर से 1 इंच आपको छोड़ देना है। आप चाहें तो बॉर्डर को भी इसमें रख सकते हैं, लेकिन मुझे बॉर्डर पर कट नहीं डालना है। अब यहाँ से देखिए फ्रेंड्स 3 इंच में 2 सूता कम पे मार्क करेंगे, एक मार्किंग हाफ इंच पे कर लेंगे और फिर दूसरी मार्किंग 3 इंच में 2 सूता कम पर कर लेंगे। तो इसी तरह से आपको यहाँ पे 2 कट मैं डाल रही हूँ, बीच में आपको आधा इंच से थोड़ा सा गैप कर रखना है। देखिए पहले ना 3 इंच का आधा कर लेंगे, जहाँ भी इसका सेंटर आ रहा है वहाँ पे इस तरह से घुमाव देते हुए मार्क करेंगे। तो 1.5 इंच पर इसका हम चौड़ाई लिए हैं। देखिए 1.5 इंच में एक सूता कम है, जो बीच वाली लाइन है उसको हम बताना भूल गए। ये जो हम कट करके जो सेंटर तक आ रहे हैं ना, ये 1 इंच 2 सूता पर है इसका जो चौड़ाई है। फिर यहाँ पे इसी को रख के मार्क कर लेंगे।
क्योंकि बाजू में जितना कट आप बनाओ, एक साइज़ का बनाना होता है तो एक को पहले कट कर लेंगे, फिर उसी को रख के दूसरे को कट करेंगे। अगर थोड़ा सा लंबा स्लीव है इससे भी तो आप तीन कट ढाई ढाई इंच का बैठा सकते हैं नीचे की साइड अगर बॉर्डर ना हो तो मैं दो कट इसमें सेट कर रही हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ना अस्तर के कपड़े के ऊपर रख के इसको चिपका लेंगे और किनारे पर हाफ़ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ते हुए कट करेंगे। देखिए चारों तरफ़ से ना कपड़े को फोल्ड करने के बाद से यहाँ पे ये पट्टी हमारा तैयार हो गया है और अब हम बाजू को लेंगे। बाजू के सेंटर पर अच्छे से चौक से निशान बनाएँगे और निशान बनाने के बाद से इसको सीधे साइड से रख लेंगे। नीचे से बॉर्डर के ऊपर ही रखना है आपको इस पट्टी को और ऊपर से एक इंच छोड़ के रखना है। बीच सेंटर में जो डिजाइन का सेंटर का कट है और बीच में जो हम बाजू पर लाइन बनाए हैं उसको मिला लेना है आपको बीच सेंटर से। फिर यहाँ पे सिलाई लगाना है। जिस तरह से पेपर पेस्टिंग पर cutting हुआ है ना, बिल्कुल उस पर आपको चिपकाते हुए सिलाई लगाना है। एक में से धागे को कट करेंगे, फिर दूसरे वाले कट में सिलाई लगाएँगे। जैसे कि कॉर्नर पर ना सुई को अंदर के साइड करके आपको रोकना है और पूरे किनारे पर सिलाई लगाना है। यहाँ पे दोनों कट में हम सिलाई लगा लिए हैं और अब आपको करना क्या है, देखिए इस तरह से बीच से कट करके इसको अलग कर लेंगे। अलग करने के बाद से ना कट के बीच में छोटा सा, सॉरी, जो कट है उसके बीच में छोटा सा कट लगाएँगे और एक चाप कपड़ा छोड़ते हुए सिलाई के बाद उसके बाद से जो भी अंदर कपड़ा दिख रहा है उसको छांट लेंगे। छांटने के बाद से ना कोने पर आपको कट लगाना है, जहाँ जहाँ भी कोना है ना, जहाँ तक सिलाई है वहाँ तक कट लगा देना है। और कट लगाने के बाद से देखिए दूसरे पीस में भी बिल्कुल उसी तरह से करेंगे। पहले सेंटर में छोटा सा कट लगा देंगे, फिर चारों तरफ का जो कपड़ा होगा उसको निकाल लेंगे। यहाँ पे देखिए इसको क्लीन कर लिए चारों तरफ से और इसके भी कॉर्नर पर छोटा छोटा कट लगाएँगे। अब नाखून से प्रेस करते हुए इस तरह से इस पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रही हूँ। फिर दूसरे पीस में भी आपको नाखून से प्रेस करना है और इसको भी पलट के अंदर के साइड कर लेना है। यहाँ पे देखिए ऐसे कर लेंगे और अब यहाँ पे बिल्कुल पट्टी लेंगे कम से कम डेढ़ इंच चौड़ाई में और इस पट्टी को हम ना उरेबी में लेंगे। अगर आपके पास उरेबी कपड़ा नहीं तो आप सीधे में ले सकते हैं, लेकिन उरेबी पट्टी सिलने से ना बीच की जो राउंडिंग होती है अच्छी आती है। एकदम पतला डोरी सिलो, ज़्यादा मोटा डोरी भी इसमें अच्छा नहीं लगेगा डिजाइन के बीच में।
देखिए सिलने के बाद से ना जो एक्स्ट्रा पार्ट दिख रहा है उसको बराबर करेंगे साइड से। जैसे ब्लाउज के गले का डोरी बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से यहाँ पे हम डोरी बना लेंगे। और बनाने के वास्ते ना एक साइड थोड़ा सा चौड़ा ही सिलेंगे, लास्ट में आते आते थोड़ा सा चौड़ा कर लेंगे ताकि पलटने में आसानी हो। सुई धागे से इसका कॉर्नर अच्छे से लॉक कर लेंगे और सुई को उल्टा करके डोरी के अंदर डालेंगे। अब देखिए लास्ट तक इसको हम कर लिए हैं और यहाँ से सुई को निकाल के अच्छे से हाथ से प्रेस करते हुए थोड़ा सा इसको पलट लेंगे। यहाँ पे देखिए डोरी काफ़ी लंबा हम बना रहे हैं ताकि एक ही डोरी में दोनों बाजू का डिज़ाइन आ जाए। अगर आपके पास कम कपड़ा है तो आप दो तीन डोरी बना लें। देखिए डोरी को पलटने के बाद इस तरह से नाप लेंगे, हाफ हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए कट करेंगे। दोनों साइड आधा आधा इंच आपका मार्जिन में जाएगा ना, तो उतने पे करते हुए आपको कट कर लेना है। इसी तरह से इसी को रख के देखिए इस तरह से चेक करेंगे, इसी को रख के पूरे डोरी को कट कर लेना है। यहाँ पे तीन तीन इंच के लंबाई में हम डोरी कट किए हैं और अब हम बाजू को लेंगे, यहाँ से एक डोरी लेंगे और जहाँ भी कोना है उसके हाफ इंच अंदर की साइड लेके जाएंगे। और डोरी आपको ना जिस तरह से एक साइड का कट है उसको राउंड देते हुए थोड़ा सा इससे दूरी पर राउंड देते हुए सेट करना है, जैसे कि आप देख सकते हैं कैसे मैं वीडियो में कर रही हूँ। फिर दूसरा डोरी लेंगे और कॉर्नर पर दोनों को एक पास में सेट कर लेंगे पहले, फिर यहाँ पे हल्का सा राउंडिंग देते हुए इस कॉर्नर तक आ जाएंगे। अब यहाँ पे एक और डोरी लेके आपको अच्छे से उंगली से दबा के रखना है, फिर यहाँ तक आना है और इसको भी सेट कर लेना। मैं काफ़ी स्लोली बता रही हूँ ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ पे देखिए, तो देखिए फ्रेंड्स इसी तरह से ना आपको एक कट में चार डोरी अटैच करना है। चारों तरफ के कॉर्नर से एक एक डोरी आपको इस तरह से हल्का सा राउंड देते हुए सेट कर लेना है। अब इसी तरह से दूसरे पीस में भी कर लेंगे। यहाँ पे देखिए इसमें भी बिल्कुल उसी तरह से करना है आपको, एक किसी भी कॉर्नर से आपको स्टार्ट करना है इसको लगाना। अच्छे से आपको ना कॉर्नर पर दोनों डोरी को एकदम एक में मिला के सेट करना है।
दोनों कट में यहाँ पे डोरी को हम अच्छे से अटैच कर लिए हैं और अब यहाँ पे हम ना कपड़े का बटन बनाएँगे तो जिस कलर का बॉर्डर है उस कलर का कपड़ा लिए हैं, डेढ़ इंच लंबाई चौड़ाई में। और यहाँ पे बिल्कुल प्लेन बटन से मैं आपको कपड़े के साथ कैसे बटन बनाते हैं वो बताऊँगी। यहाँ पे ब्लाउज के बटन से थोड़ा सा बड़ा साइज़ का बटन है। चारों तरफ़ से कॉर्नर से आपको इसको धागे से खींचना है बिल्कुल सेंटर में। कपड़ा का कहीं भी कॉर्नर नहीं दिखना चाहिए। चारों तरफ़ से कपड़े को बीच में खींचेंगे तो ऑटोमेटिक गोलाई का शेप आ जाएगा और आप देख सकते हैं कि बहुत ही फैंसी टाइप का बटन बन के तैयार हुआ है। अब यहाँ पे इस बटन को बीच सेंटर में टक कर लेंगे। अगर आप तीन कट बनाए हैं तो यहाँ पे दो बटन बना लें दोनों जगह टक करने के लिए। देखिए इसका जो अंदर का कपड़ा फोल्डिंग में गया ना, बस उसी को सुई धागे से अच्छे से पकड़ते हुए इसको चारों तरफ़ से फिक्स कर लेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बटन हमारा सेट हो गया है और बिल्कुल इसी तरह से दूसरा बाजू भी तैयार कर लेंगे। दोनों बाजू को तैयार करने के बाद से अब इसको ब्लाउज के साथ अटैच करेंगे तो आप देख सकते हैं ब्लाउज का पीछे का गला भाई बहुत ही फैंसी बना है। अगर इस गले का वीडियो आप देखना चाहते हैं तो एंड स्क्रीन पे आपको लिंक मिल जाएगा, देख सकते हैं आप वहाँ से जाके। जो बाजू आगे के पल्ले में आ रहा है ना, उसको आपको आधा इंच की दूरी पर सिलाई लगा के छांट लेना है और बाकी जो बाजू का सेंटर है और शोल्डर का ज्वाइंट है दोनों को मिला लेना है और वहाँ से आपको बाजू ज्वाइंट करना है ताकि बाजू थोड़ा सा भी तिरछा ना हो। यहाँ पे देखिए एक साइड का कर लिए, इसको पलट लेंगे और फिर दूसरे साइड का भी इसी तरह से कर लेंगे। इस ऐसे क्या होता है ना कि जब कभी भी आप डिजाइन वाला ब्लाउज बनाओ ना तो बाजू को ऐसे ही अटैच करो। यहाँ पे दूसरे साइड भी कर लिए हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत ही इजीली बाजू ज्वाइंट हो गया और कट भी बिल्कुल सेंटर में आया है। इसी तरह से दूसरे साइड का कर लेंगे और जैसे नॉर्मल ब्लाउज फिटिंग करते हैं उस तरह से फिटिंग कर लेंगे। पहनने के बाद से इसका लुक देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ समझाने का तरीका पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें, क्योंकि इसी तरह का आसान वीडियो रोज़ मैं अपने चैनल पर डालती हूँ। पीछे के पल्ले का भी डिज़ाइन देख सकते हैं, इसका वीडियो एंड स्क्रीन पर मिल जाए।